हेलो फ्रेंड्स, मैं एडवोकेट विनोद शर्मा अपने चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर शादी से पहले कोई पक्ष, लड़की पक्ष या लड़का पक्ष, मेंटल डिसऑर्डर जैसी गंभीर बीमारी को छिपाकर शादी कर दे तो क्या वो फ्रॉड होगा, धोखाधड़ी होगा? दोस्तों, आज इस टॉपिक पे मैं चर्चा करूँगा और मेरे सामने माननीय दिल्ली हाई कोर्ट की एक जजमेंट है जो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी दबाएँ ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के सामने एक अपील पहुँची है। टाइटल है संदीप अग्रवाल वर्सेस प्रियंका अग्रवाल। दोस्तों, ये appeal section 28 of Hindu marriage act 1955 read with section 19 of the family courts act 1984 के तहत फाइल की गई है और ये जो अपील है वो फैमिली कोर्ट द्वारका दिल्ली के ऑर्डर के अगेंस्ट है। क्या पूरा ऑर्डर है ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, ये एक केस है, संदीप अग्रवाल एपेलेंट है, हस्बैंड है इसमें, और प्रियंका अग्रवाल वाइफ हैं, वो रेस्पोंडेंट है। इन दोनों की शादी 10 दिसंबर 2005 को हुई थी और उसके बाद जैसा कि जो है शादी के बाद जो अपने ससुराल में ये रेस्पोंडेंट गई तो वहाँ पर जो है उनका बिहेवियर बहुत ही एबनॉर्मल नज़र आया परिवार के लोगों को। और उसके बाद जब वो हनीमून पे गए तो वहाँ भी उनका बिहेवियर अबनॉर्मल रहा, जिससे जो जो एपेलेंट पक्ष है उनको डाउट हुआ कि ये कहीं किसी मानसिक बीमारी से पीड़ित है। तो उसके चलते उन्होंने कई सारे डॉक्टर्स को कंसल्ट किया, उनको जो है एग्ज़ामिन करवाया। जैसे एक डॉक्टर हैं इसमें डॉक्टर इंद्रजीत शर्मा, और उसके बाद डॉक्टर राजीव मेहता, उसके बाद जो है इनको institute of human behaviour and allied sciences Delhi में एग्जामिन करवाया गया और फिर डॉक्टर हरचरण सिंह को दिखाया और उसके बाद जो है All India Institute of Medical Sciences में जो न्यूरो साइकेट्रिक हैं डॉक्टर ममता सूद, उनका कंसल्टेशन लिया गया। तो जो इन्होंने बताया डॉक्टर्स ने कि ये जो है एक उस सिजोफ्रेनिया की, एक्यूट सिजोफ्रेनिया की बीमारी से पीड़ित हैं और इनका जो है उनको प्रॉपर इलाज की उन्होंने सलाह दी। तो दोस्तों इस आधार पर उन्होंने जो एपेलेंट है उन्होंने अपने फादर, फादर इन लॉ को फ़ोन किया, यानी कि जो रेस्पोंडेंट के फादर को फ़ोन किया, उनको बताया बीमारी के बारे में और उसके बाद जो फादर हैं वो अपनी बेटी को शादी के नौ हफ्ते के बाद बेटी को लेकर घर चले आते हैं और उसके बाद से इनका कभी दोबारा जो वैवाहिक जीवन है वो इकट्ठे नहीं रहा और 16 साल का दोनों का सेपरेशन रहा। तो इस मेंटल कंडीशन के चलते, मेंटल डिसऑर्डर के चलते जो एपेलेंट है इसमें उन्होंने फैमिली कोर्ट द्वारका में एक पिटीशन लगाई सेक्शन 12 हिंदू मैरिज एक्ट की। उसके तहत उन्होंने डिमांड की, प्रेयर की कि इस शादी को नल एंड वॉइड घोषित किया जाए, क्योंकि जो इनकी बीमारी है एक्यूट सिजोफ्रेनिया की वो शादी से पहले की है, लेकिन शादी के दौरान या उससे पहले हमें नहीं बताया गया कि ये इस तरह की के मनोविकार से पीड़ित है। और जो है उसके बाद उन्होंने रिप्लाई फाइल किया लड़की पक्ष ने और उन्होंने वो सब चीज़ें जो है डिनाई की। इन्होंने कहा कि किसी तरह की कोई बीमारी नहीं है और ये जो है ये पूरा केस झूठा है। और उन्होंने जो एपेलेंट है वो सभी डॉक्टर्स की विटनेस कराई उन्होंने और बताया कि जो है इस तरह का एबनॉर्मल बिहेवियर एक बीमारी के लक्षण हैं, गंभीर बीमारी के लक्षण हैं। तो उसके बाद दोस्तों जो लड़की पक्ष ने जो कहा, कई चीज़ें उन्होंने बताई कि शादी से पहले सब लोग लोगों से वो मिली, सबसे बातचीत की और टेलीफोन पे बात होती रही, लेकिन किसी ने उनके एबनॉर्मल बिहेवियर के बारे में जिक्र नहीं किया क्योंकि वो पूरी तरह से ठीक है। लेकिन उन्होंने एक चीज़ इसमें मानी कि वो कॉलेज के टाइम में उनको कॉलेज जो ईयर्स थे उनके, उसके टाइम में उनको सिर में दर्द हुआ करता था, जिसके चलते उन्होंने पढ़ाई बीच में छोड़ दी थी। और लड़की पक्ष ने एक, एक और चीज़ कही है कि सगाई के चार महीने बाद शादी हुई और इस बीच इन चार महीने में वो लड़के के साथ उन्होंने प्राइवेट मूवमेंट्स भी बिताए, अलग-अलग जगह पर घूमने गए और परिवार वालों से भी उनका इंटरेक्शन होता रहा और टेलीफोन पे बात होती रही, लेकिन कभी किसी ने नहीं कहा कि आपका बिहेवियर जो है वो एबनॉर्मल है।
इसलिए उन्होंने इस बात को पूरी तरह से झुठलाया कि कोई सिजोफ्रेनिया या किसी भी तरह की मेंटल इलनेस उनको है। तो दोस्तों, उसके बाद फैमिली कोर्ट ने जो है उनकी जो अपील, जो पिटीशन थी सेक्शन 12 की, वो खारिज कर दी। और फैमिली कोर्ट ने जो ग्राउंड दिए हैं जो पिटीशन खारिज करने के, उन्होंने कहा कि that neither the appellant nor his of his witnesses have been able to conclusively prove that the respondent prior to her marriage was suffering from schizophrenia, कि ऐसा कोई भी विटनेस या खुद एपेलेंट इस चीज़ को प्रूव करने में साबित नहीं हुए हैं कि उनको सिजोफ्रेनिया की बीमारी थी। और उन्होंने एक चीज़ और कही कि जो जब केस की कार्रवाई कोर्ट में चल रही थी तो जो रेस्पोंडेंट को इसमें क्रॉस एग्जामिनेशन के के लिए बुलाया, उनका क्रॉस एग्जामिनेशन किया गया काफ़ी टाइम तक, लेकिन उन्होंने सारे सवालों के सही जवाब दिए। इसलिए ऐसी अगर उनको किसी तरह की बीमारी होती तो वो आ, कोर्ट में भी उनका जो है पता चल जाता कि वो इस बीमारी से पीड़ित हैं। और एक और उन्होंने कहा कि भाई सगाई के चार महीने बाद शादी हुई है, इस बीच सभी परिवार वाले उनसे मिले, आना जाना हुआ, बाहर घूमने फिरने गए, लेकिन तब भी ये बीमारी किसी को नज़र नहीं आई। इसलिए ये जो कोर्ट है, कोर्ट ने जो है उनकी जो पिटीशन थी वो खारिज कर दी इस बिना पे कि जो सिजोफ्रेनिया नाम की बीमारी या किसी भी तरह की मेंटल एलिमेंट साबित नहीं होती है। तो इस ऑर्डर के खिलाफ जो एपेलेंट हस्बैंड है वो दिल्ली हाई कोर्ट में जाते हैं और वहाँ पर ये केस दोबारा फिर जो है सुना जाता है, डॉक्टरों की गवाहियाँ सुनी जाती हैं, देखी जाती हैं, एग्जामिन की जाती हैं और एपेलेंट के एपेलेंट की तरफ से बहुत सारा जो सिजोफ्रेनिया पे मेडिकल लिटरेचर है इंटरनेट पे उपलब्ध है, वो कोर्ट को उपलब्ध करवाया गया। जो जो मेडिसिन्स प्रेस्क्रिप्शन में लिखी गई थी, जो अलग अलग डॉक्टरों को कंसल्ट किया गया था, उन सब दवाइयों के नाम लिखे गए और को किस किस बीमारी में वो दवाई ली जाती है वो सब उन्होंने लिखा और जो है कोर्ट को बताया कि ये जो बीमारी है ये शादी से पहले की चल रही है, लेकिन उन्होंने जानबूझकर ये बीमारी को नहीं बताया। और इस बीच लड़की ने सेक्शन नाइन यानी कि रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स का केस दायर किया उसमें कोर्ट में, और जिसको जो है इस पिटीशन के साथ क्लब किया गया। और अपेलेंट का ने ये भी कहा है कि भी दोनों पार्टियाँ दो महीने से ज़्यादा इकट्ठी नहीं रही हैं, एक साथ नहीं रही हैं और marriage is not consummated, marriage consummate नहीं हुई है और they have been separated for sixteen years, सोलह साल से दोनों अलग रह रहे हैं। The respondent admitted to attempting suicide in her testimony, अपनी टेस्टिमोनी में रेस्पोंडेंट ने ये कबूल किया कि उन्होंने एक बार सुसाइड अटेम्प्ट भी किया था। And she also admitted to getting headaches and ear infections, और उन्होंने ये भी जो है एक्सेप्ट किया कि उनको हेडेक्स हुआ करते थे कॉलेज टाइम में, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी। तो इस जो दलीलें थी माननीय दिल्ली हाई कोर्ट के जो जस्टिस थे डबल बेंच के, जब उन्होंने ये दलीलें सुनी तो उन्होंने एक मेडिकल बोर्ड बिठाने की बात कही ताकि जो रेस्पोंडेंट है उनका मेडिकल एग्जामिनेशन, मेंटल एग्जामिनेशन किया जाए ताकि पूरी सच्चाई कोर्ट के सामने आ सके। लेकिन रेस्पोंडेंट के जो पैरवी कर रहे थे एडवोकेट, जो उनके स्वयं उनके पिता थे, तो उन्होंने इस मेडिकल बोर्ड को बिठाने की या किसी तरह के एग्जामिनेशन कराने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि इस तरह की कार्रवाई लड़की पर एक क्रुएल्टी होगी। तो दोस्तों, जब उन्होंने नहीं माना किसी मेडिकल बोर्ड को बिठाने के लिए, तो कोर्ट ने इसको एडवर्स इन्फ्रेंस लिया अगेंस्ट द रेस्पोंडेंट्स, लड़की के अगेंस्ट उन्होंने इसमें इन्फ्रेंस लिया। और क्योंकि एक और केस है शारदा वर्सेस धर्मपाल, जिसको कोर्ट किया गया था इस हेयरिंग के दौरान, वहाँ पर भी जो है मेडिकल एग्जामिनेशन में करवाया गया था मेडिकल बोर्ड के द्वारा, उसके बाद पूरी सच्चाई सामने आई थी। लेकिन चूंकि यहाँ पे जो लड़की पक्ष था, जो रेस्पोंडेंट पक्ष था, उन्होंने मेडिकल बोर्ड बिठाने से मना कर दिया, किसी भी तरह का फर्दर एग्जामिनेशन कराने से मना कर दिया, तो कोर्ट ने जो एविडेंस एक्ट की सेक्शन 114 है, जो उन्होंने वो कोर्ट की कि court may presume existence of certain facts, कि the court may presume the existence of any fact which it thinks likely to have happened, regard being had to the common course of natural events, human conduct and public and private business in their relation to the facts of the particular case. तो कोर्ट ने स्वयं ये मान लिया कि जो रेस्पोंडेंट का केस है वो डाउटफुल है कि वो किसी बीमारी से पीड़ित नहीं है और अगर वो किसी बीमारी से पीड़ित नहीं है पहले नहीं रही हैं या अब भी नहीं है तो उनको जो मेडिकल बोर्ड के सामने अपना एक्सपर्ट्स का ओपिनियन लेने में उनको क्या हर्ज है। तो इस बिना पे कोर्ट ने जो है ये जो अपील थी अपलेंट हस्बैंड की, वो उन्होंने एक्सेप्ट की और उस, इसमें जो जजमेंट ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट की डबल बेंच जिसमें जस्टिस विपिन सांघी, जस्टिस जसमीत सिंह थे, उन्होंने कहा कि we are therefore inclined to allow the present appeal and annul the marriage between the appellant and the respondent on the ground contained in section twelve one B of the Hindu Marriage Act. ये आ, आ, जो अपील थी वो अलाउ की और जो मैरिज थी अपलेंट और रेस्पोंडेंट की वो उन्होंने नल एंड वाइड घोषित की अंडर सेक्शन बारह एक B of the Hindu Marriage Act. और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो रेस्पॉन्ड जो अपलेंट को 16 साल में जो तकलीफ़ें झेलनी पड़ी हैं वो भी जो है बहुत ही कष्टकारी रही, क्योंकि इन 16 साल में अगर ये रिलेशनशिप से वो बाहर आ गए होते तो एक अच्छी मैट मैट्रिमोनियल लाइफ जी रहे होते। तो उन्होंने जो है क्योंकि लेकिन रेस्पोंडेंट और उनके फादर या फैमिली मेंबर्स की जिद की वजह से उनको ये पूरे 16 साल जो है ये चीज़ झेलनी पड़ी है। वो वो कहते हैं कि however in the process unfortunately the life of the appellant has been ruined and he has remained stuck in this relationship for 16 years कि एपेलेंट का जीवन बर्बाद हो गया और 16 साल वो इस रिलेशनशिप में फंसे रहे विदाउट एनी रेजोल्यूशन, जिसका कोई समाधान नहीं निकला। In the most important years of of his life ये उनके जीवन के बहुत ही महत्वपूर्ण साल थे when the appellant would have otherwise enjoyed marital and conjugal bliss. और अगर वो इस इस झमेले में ना पड़े होते तो वो अपना एक अच्छा वैवाहिक जीवन कहीं जी रहे होते। He he has had to suffer due to the obstinacy displayed by by not only the respondent, और जो उनकी जिद थी कि ना केवल रेस्पोंडेंट की बल्कि आ, उनके फादर की आ, उसकी वजह से उनको ये सब झेलना पड़ा। इसलिए माननीय दिल्ली हाई कोर्ट ने आ, ये शादी न केवल नल एंड वाइड घोषित की बल्कि लड़के को, यानी कि अपलाइंट है हस्बैंड, उनको दस हज़ार रुपये का टोकन कॉस्ट दिया और ये जो है उनके फादर की से लिया जाएगा जो रिस्पोंडेंट के फादर हैं। तो दोस्तों ये जजमेंट जो है बहुत जो वैवाहिक संबंधों पर बड़ी सटीक जजमेंट है और ताज़ा जजमेंट है जो मैंने आज आपके साथ शेयर की है।